Trade with Kamran Bawany. क्या आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं? तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन करें। हम आपको देंगे बर वक्त और बेहतरीन मशवरे। हमारे पास अकाउंट खोलने और ग्रुप ज्वाइन करने के लिए इन व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। Kamran Memon Bawany 03458264499।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम मेंबर्स, मैं Kamran Memon Bawany हूँ। आप देख रहे हैं यूट्यूब के चैनल सब क्लेम या ब्लेम नहीं है। आज के दिन हम बात करेंगे BIPL, PIA, PTC upper lock, जबकि PSMC लोअर लॉक और मार्केट 531 पॉइंट माइनस, वजह क्या थी इसके ऊपर बात करेंगे। देखिए, कल के वीलॉग के अंदर हमने आपको बताया था कि मार्केट आपकी जो कल का पहला दिन था, मार्केट आपकी नेगेटिव क्लोज रही थी और हमने आपको कहा था कि मार्केट अपना चौंसठ हज़ार आठ सौ का लेवल ब्रेक कर चुकी है, जो कि तेज़ी के ट्रेंड से मार्केट अब वापस डाउन ट्रेंड की तरफ आ चुकी है। मार्केट शॉर्ट करेक्शन को मजीद कंटिन्यू करेगी और मार्केट के अंदर हम गिरावट देखेंगे। जब तक चौंसठ हज़ार आठ सौ का लेवल मेंटेन नहीं होगा, मार्केट तेज़ी की तरफ नहीं आएगी। आज हमने यही देखा, जब मार्केट आपके आगाज़ हुई मार्केट में, तो मार्केट में नेगेटिव यानी कि स्टार्ट रही और इसके बाद मैंने मार्केट ने तिरसठ हज़ार नौ सौ का लेवल यानी कि ब्रेक किया और साथ ही जब पहला सपोर्ट लेवल ब्रेक हुआ तो दूसरा सपोर्ट था तिरसठ हज़ार चार सौ का और तीसरा सपोर्ट लेवल था बासठ हज़ार आठ सौ का। ऑडियो कॉल के थ्रू हम बता चुके थे कि मार्केट स्टार्टिंग में मार्केट आपकी गिरावट की तरफ जा सकती है और मार्केट अपने दो सपोर्ट लेवल यानी कि टेस्ट कर सकती है। और मार्केट के अंदर ये भी स्टार्टिंग में बता दिया गया था कि ढाई बजे तक एक्सपेक्टेड है कि मार्केट आपकी रिबाउंड कर जाएगी और मार्केट बाउंस बैक कर सकती है, यानी कि कुछ पॉइंट्स रिकवर कर जाएंगे और इनमें स्टॉक्स के प्राइस भी रिकवर होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ऐसे ही देखा कि मार्केट ने आठ सौ इकहत्तर का लो बनाया तिरसठ हज़ार तीन सौ सत्तानवे और इसके बाद फिर मार्केट आपकी बाउंस बैक हुई दो बार, साढ़े पाँच सौ एक बार और फिर दूसरी बार भी तकरीबन साढ़े चार सौ पाँच सौ पॉइंट रिकवर हुई और पाँच सौ इकतीस पॉइंट माइनस के साथ मार्केट क्लोज रही तिरसठ हज़ार सात सौ सैंतीस के करीब। अपने लो से अगर हम देखें तो तकरीबन चार तीन सौ पॉइंट ऊपर क्लोज रही। वॉल्यूम्स थोड़े बेहतर हुए, 407 मिलियन जो कल से बेहतर थे, कल तीन सौ बयालीस बयासी मिलियन के वॉल्यूम्स हुए थे, यानी कि वॉल्यूम्स थोड़े बेहतर हुए। इसके साथ ही top volume leader, top gainers, decliner आपके स्क्रीन के ऊपर है, जिनमें वॉल्यूम के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से यानी काम हुआ। अगर हम सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो टेक्नोलॉजी आज टॉप पे रहा, तकरीबन 52 पॉइंट, REFINERY, food sectors, transportation ये पॉजिटिव रहे। नेगेटिव साइड पर देखें तो ऑयल एंड गैस सेक्टर जो दो दिन से परफॉर्म कर रहा था आज गिरावट रही, यानी कि 197 पॉइंट। पावर जनरेशन में थोड़ी profit taking, fertilizer, cement sectors, miscellaneous और कमर्शियल बैंक्स वगैरह में हमने गिरावट देखी। इसके साथ ही अगर देखा जाए तो यानी कि, कि आज कुछ न्यूज़ भी थी, काफ़ी सारी कुछ मटीरियल इंफॉर्मेशन भी थी और मार्केट की खबरें भी थी। सबसे पहले अगर हम बात करें तो Lotte Chemical fails in second attempt to sell Pakistan units, तो ये इसमें फेल हो गया, जिसकी वजह से लोटे केमिकल के अंदर हमने हालिया प्रेशर देखा।
साजियो की एक मटेरियल इन्फॉर्मेशन आई जिसके बाद साजियो लोअर साइड से आपका रिबाउंड हुआ। सपोर्ट लेवल स्पेशल ग्रुप में बता दी गई थी कि हाईली ओवरसोल्ड है, बाउंस बैक कर सकता है। पाकिस्तान में पेट्रोलियम प्राइस में आठ रुपए की कमी हुई जो कि हमारी मईशत के लिए अच्छा है। Pakistan and Iran agree to increase trade to five billion dollar, ये पॉजिटिव न्यूज़ है पाकिस्तान और ईरान के हवाले से। REFINERY के हवाले से गुड न्यूज़ थी स्टार्टिंग में कि REFINERY की हमवार REFINERY की हमवार अपग्रेडेशन के लिए आई आईज की रुकावटें हल। तो ये एक जो मराती पैकेज था उसमें यानी कि कुछ मामला किए जो कि REFINERY के लिए पॉजिटिव है। REFINERY लोअर साइड पर गई और फिर रिबाउंड भी कर गई। कल हमने कुछ स्टॉक्स दिए थे, उनकी परसेंटेज बताई थी कि ये ओवरसोल्ड परसेंटेज है और ये रिबाउंड कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा कि काफ़ी स्टॉक की जो परसेंटेज दी गई थी अपने लोअर पर जाने के बाद उनमें रिबाउंड हुआ। जैसे होंडा कार आपका लोअर साइड पर जरूर गया लेकिन 80 परसेंट के बाद रिबाउंड कर गया। KEPCO bid for forty nine point five megawatts, देखा जाए तो wind power plant to go green, ये कैपको के लिए अच्छी खबर थी। जबकि हबको to acquire Sindh Engro coal mining stake of Engro, तो हबको की भी पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, लेकिन इन न्यूज़ को पहले से ये स्टॉक गेन कर चुके हैं, इस वजह से इनके अंदर एक प्रॉफिट टेकिंग नजर आ रही है। बाकी अगर हम देखें तो वज़ारत ख़जाना हुक्काम रवा हफ्ते दो अरब डॉलर कर्ज मौकर होने के लिए पुरउम्मीद है। जो यूएई से दो अरब डॉलर का कर्ज तेईस जनवरी तक मैच्योर हो रहा था, आ, उसको आ, यानी मौखर करने के लिए आ, जो हमारे वज़ारत ख़जाना है वो कोशिश कर रहे हैं। यूएई की एक अरब डॉलर पर तीन फीसद और एक अरब डॉलर पर साढ़े छः फीसद मुनाफा अदा किया जा रहा है। वज़ीर आज़म ऑफिस वज़ारत ख़जाना के कर्ज रोल ओवर कराने के लिए बातचीत जारी है ज़राए। साथ ही फ्लाइंग CEMENT के हवाले से अगर देखा जाए तो डायरेक्टर्स ने आज कुछ तीन लाख शेयर यानी कि बाई किया है, तो ये एक पॉजिटिव, जब कभी भी डायरेक्टर इन्वॉल्व हो रहे होते हैं अपने ही स्टॉक के अंदर तो यही देखा गया है कि कुछ ना कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इसके साथ ही अगर हम देखें तो tremendous historic growth in Pakistan rice export in December 2023, जो राइस की एक्सपोर्ट में यानी कि हिस्टोरिक ग्रोथ नज़र आई है और एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है। जबकि टेलीकॉम SECTORS की तरक्की को भी जदीद तरीन खतूत पर उस्तवार किया जाए, नवाज शरीफ की हिदायत पार्टी ज़राए। ये नवाज शरीफ भी कोशिश कर रहे हैं कि अब जो दोबारा यानी वज़ीर आज़म के हवाले से तो बता रहे हैं कि मामलात को बेहतरी की तरफ, टेलीकॉम SECTORS में तरक्की और दूसरी चीज़ों की तरफ यानी कि मामलात कर रहे हैं। इसके साथ ही अगर हम देखें तो आ, पाक जो पाक सुजुकी मोटर में हमने देखा कि एक पाक सुजुकी मोटर में पहले हमने 400 के करीब कुछ बिट यानी कि बाई बैक की ऑफर देखी थी और फिर 609 की ऑफर देखी कल के दिन में। तो कल जैसे ये खबर आनी थी तो वो तो एक यानी कि तय ही था कि लो लो की ओपन होगा और पैसा जनरेट होगा, क्योंकि 609 का मतलब ये कि 800 अगर चल भी रहा है या 900 भी चल रहा है तो ओवर वैल्यू चल रहा है। वैसे भी जब 900 चल रहा था हम 870 का स्टॉप लॉस दे रहे थे तो बार बार एग्जिट का बता रहे थे कि इसमें एग्जिट कर जाए, बहुत ओवर हो चुका है। एक स्टॉक एक सौ पैंतीस रुपए से चला हुआ स्टॉक, 100 से चला हुआ स्टॉक अगर 900 हो जाता है तो उसके बाद अगर आप इसमें 1200 या 1500 रुपये ढूंढते तो ये लालच ही होगी और कुछ भी नहीं होगा। वही हुआ कि बहुत सारे क्लाइंट इसमें स्टक हो गए और उन्होंने 900 के चक्कर में ये सोच के लिया कि ये 2000 हो जाएगा।
और स्पेकुलेशन के ऊपर चले गए। बाद में हमने देखा कि गिरावट हुई और जो 609 की जो ऑफर है वो 10 दिन तक यानी कि वैल्यू होगी, 10 दिन का टाइम होगा कि पी एस एम सी इसको जैसे कि यानी कि इसको एक्सेप्ट करें और जो मामला करें। अगर ये ऑफर हो जाती है तो फिर 609 में यानी मामला होंगे। तो 609 का फिलहाल ये ये जो न्यूज़ आई इसके बाद हमने पी एस एम सी में लोअर लॉक देखा। बाकी भी ऑटो पे इसी वजह से प्रेशर पड़ा क्योंकि जब एक स्टॉक माइनस हो रहा होता है तो फिर बाकी स्टॉक भी उसका प्रेशर ले रहे होते हैं। स्टेट बैंक की तरफ से ये कि State Bank likely to cut policy rate seven percent in 2024 in as inflation is. देखा जाए तो इन्फ्लेशन के जो कम करना है उसके हवाले से 2024 के यानी साल के दरमियान सात परसेंट इंटरेस्ट रेट कम करने की बात है, जो कि बड़ी अचीवमेंट होगी। अगर ये करते हैं तो हमारी मईशत के लिए बहुत अच्छा होगा। साजियो यानी कि साजियो certificate secure three I S O certificate for four wheeler project थी, साजियो की एक मटेरियल इन्फॉर्मेशन थी। इसके अलावा अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल मार्केट की तरफ अगर हम मूव करें तो इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त जो क्रूड OIL ट्रेड कर रहा है आपका तकरीबन देखा जाए तो seventy three dollar twenty eight के पास ट्रेड कर रहा है। क्रूड OIL आपका हाई साइड पे परफॉर्म कर रहा है, 49 से सेंट प्लस है, 74 से लेकर 76 तक मूव कर सकता है। 76.50 रेजिस्टेंस लेवल है। क्रूड OIL का जो कॉन्ट्रैक्ट वो एक्सपायर हो रहा है, 18 तारीख को लास्ट डेट है, तो कोशिश कीजिए कि ज़्यादा इसमें पोजीशन नहीं बनाएंगे, नई वाले कॉन्ट्रैक्ट में पोजीशन बनाइएगा। Gold silver आपके थोड़ा सा डिक्लाइन हुए, सिल्वर 17 सेंट डिक्लाइन है, गोल्ड तकरीबन 11 डॉलर डिक्लाइन है। लेकिन gold silver आपके रिबाउंड कर सकते हैं क्योंकि हाईली ओवरसोल्ड है, बाउंस बैक कर सकते हैं। जिस तरह हमने आपको कहा था कि डॉलर में इजाफा होगा तो डॉलर का पूरा इजाफा हुआ, 78 सेंट का इजाफा हुआ है, एक सौ दो डॉलर नाइन्टी थ्री के पास चला। लेकिन इसका पूरा जो नेगेटिव इम्पैक्ट लिया है वो करेंसीज ने लिया है, जिसमें यूरो पाउंड आपके डिक्लाइन कर गए और बाकी करेंसीज में भी गिरावट रही है। तो gold silver आपके बढ़ सकते हैं और डॉलर इंडेक्स मजीद थोड़ा सा बेहतर जाके फिर यानी कि डाउन हो सकता है। रेजिस्टेंस लेवल एंड सपोर्ट लेवल की बात की जाए तो इस वक्त रेजिस्टेंस लेवल में तिरसठ हज़ार आठ सौ पिचहत्तर हमारा रेजिस्टेंस लेवल होगा, तिरसठ हज़ार चार सौ इक्यासी हमारा सपोर्ट लेवल है। मार्केट इस वीक के हिसाब से अगर हम देखें तो 548 पॉइंट ओवरसोल्ड है मार्केट, और मार्केट ने इस वीक के पहले दिन से और आज दूसरा दिन था जिसमें मार्केट कंटिन्यू आपकी नेगेटिव परफॉर्म कर रही है। मार्केट अगर साल के हिसाब से देखें तो 11,121 पॉइंट मार्केट ओवरबोट की साइड पे परफॉर्म कर रही है, जो कि बारह साढ़े बारह हज़ार तक चली गई थी, अब उसमें कुछ कमी हुई है। अगर हम टेक्निकल ग्राफ के हिसाब से देखें मार्केट की पोजीशन, आपके सामने स्क्रीन है जिसके ऊपर पहले भी हम इस चीज़ को डिस्कस करते रहे हैं कि मार्केट का जो परसेंटेज था, जो कल तक जो परसेंटेज था मार्केट का तकरीबन fifty one fifty five percent market perform कर रही थी, 51% मार्केट परफॉर्म कर रही थी। और आज चूंकि स्टार्टिंग से ही गिरावट थी तो मार्केट आपकी तकरीबन अगर देखा जाए तो एक टाइम में 45% तक आ चुकी थी, 46% तक आ चुकी थी। इसके बाद मार्केट चूंकि ओवरसोल्ड परसेंटेज के ऊपर थी इसलिए मार्केट में दोबारा रिबाउंड देखा हमने और मार्केट ने तकरीबन 46% के बाद तकरीबन डेढ़ परसेंट की मार्केट ने रिकवरी ली लोअर साइड से, और इसके बाद अभी मार्केट 47% के पास ट्रेड कर रही है। मार्केट चूंकि ब्रेकआउट के लेवल पे थी, मार्केट ने जो ऊपर का जो ब्रेकआउट लेवल था वो ब्रेक कर दिया और मार्केट इस वक्त वापस आपकी एक रेंज बाउंड की तरफ आ चुकी है, यानी कि चौंसठ हज़ार का लेवल यानी मेंटेन होगा तो मार्केट ब्रेकआउट लेवल के ऊपर होगी, मार्केट फिर हम एक्सपेक्ट करेंगे कि बुलिश ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है। अदरवाइज अगर मार्केट चौंसठ हज़ार से बिलो ट्रेड करती है तो मार्केट रेंज बाउंड रहेगी, लाइक चौंसठ हज़ार से लेके यानी कि इकसठ हज़ार आठ सौ तक, यानी कि साठ हज़ार आठ सौ तक मार्केट रेंज बाउंड यानी कि रह सकती है। तो मार्केट इस वक्त अगर हम ग्राफ के हिसाब से देखें, परसेंटेज के हिसाब से, तो मार्केट में जगह है कि मार्केट आपकी रिकवरी की तरफ यानी कि जा सकती है। अगर इसी चीज़ को हम थोड़ा सा चार्ट के ऊपर देखें, मार्केट के ऊपर देखिए, मार्केट के शॉर्ट ग्राफ के हिसाब से कल तो ये तय था कि मार्केट ने अपना एक लेवल ब्रेक किया, तो आज ये एक्सपेक्टेड था कि मार्केट एक नया लो बनाएगी और मार्केट गिरावट की तरफ जाएगी, और वही किया मार्केट ने। और मार्केट की जो सपोर्ट थी तिरसठ हज़ार चार सौ की, मार्केट ने एक बार उसको ब्रेक किया, लेकिन उस लेवल को मार्केट ने सस्टेन किया और मार्केट थोड़ा बेहतर यानी थोड़ी सी रिकवरी लेके थोड़ा बेहतर क्लोज हुई, तीन सौ पॉइंट की रिकवरी ली मार्केट ने। अब मार्केट के लिए सुबह के लिए यही कि मार्केट दो दिन से जो माइनस चले तो कल इंशाल्लाह पॉजिटिव होगी मार्केट, एक्सपेक्टेड है, और कल मार्केट आपकी दो सौ से लेकर पाँच सौ पॉइंट तक, छह सौ पॉइंट तक भी पॉजिटिव जा सकती है, क्योंकि छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल है, स्टार्टिंग में एक्सपेक्टेड है कि वो ब्रेक हो जाएगा तिरसठ हज़ार आठ सौ पचास से लेकर नौ सौ का लेवल। जैसे ही ब्रेक होगा तो मार्केट का जो टारगेट है वो चौंसठ हज़ार दो सौ से लेकर चार सौ का टारगेट है, तो मार्केट ये टारगेट अचीव करने की कोशिश करेगी। चौंसठ हज़ार पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग आ जाती है तो फिर मार्केट आपकी तेजी के ट्रेंड की तरफ आ जाएगी, और फिर जो मार्केट के अंदर यानी कि जो हम गिरावट देख रहे थे काफी दिनों से, तो मार्केट एक, एक बुल रन की तरफ मूव कर जाएगी अपसाइड की तरफ। तो इस वक्त मार्केट अपने आप को अच्छा खासा गिरा चुकी है और मार्केट की जो सपोर्ट बनती है, अगर मार्केट लेवल ब्रेक नहीं करती है, मार्केट गिरावट करती है, तो मार्केट की सपोर्ट अब भी यही रहेगी कि तिरसठ हज़ार एक सौ पचास पहली सपोर्ट बन रही है और दूसरी सपोर्ट बन रही है बासठ हज़ार पाँच सौ की बन रही है। तो ये दो सपोर्ट आपने याद रखनी होगी। अगर हम मार्केट का पिछले सोलह दिन का जायजा लें मार्केट का, तो देखिए आज सोलह जनवरी और मार्केट पिछले दिसंबर में यानी कि लास्ट जो दिसंबर गुजरा था मंथ, उसमें मार्केट ने साढ़े छः हज़ार पॉइंट की रिकवरी की थी। उसके अगेंस्ट में अगर हम देखें तो सोलह दिन से मार्केट आपकी रेंज बाउंड परफॉर्म कर रही है, पैंसठ हज़ार तीन सौ से लेके तिरसठ हज़ार सात सौ तक मार्केट रेंज बाउंड परफॉर्म कर रही थी। और मार्केट अभी भी अगर हम देखें तो इस रेंज में ही परफॉर्म कर रही है। मार्केट ने आज भी ये लेवल ब्रेक नहीं किया, तो इंशाल्लाह एक्सपेक्टेशन यही है कि मार्केट आपकी यानी कि चौंसठ हज़ार की जैसे क्लोजिंग ऊपर देगी और बासठ हज़ार जो कि मार्केट का स्टॉप लॉस बनता है, बासठ हज़ार सात सौ का स्टॉप लॉस बनता है। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं करती है तो मार्केट जो भी अगर लो बनाती है तो OPPORTUNITY होगी, मार्केट किसी भी टाइम बाउंस बैक कर सकती है और मार्केट के अंदर चौंसठ हज़ार से लेकर छियासठ हज़ार तक यानी मार्केट मूव करेगी अपसाइड की तरफ, तो घबराने वाली बात नहीं है। आज भी ऐसा ही था कि बहुत सारे स्टॉक्स और लोअर साइड पर थे, अपनी सपोर्ट की तरफ आ चुके थे, इसलिए स्पेशल ग्रुप में टाइमली सपोर्ट्स लेवल बता दिए गए, साजिश का बताया गया, उसके बाद अप हुआ, एयरलिंक का बताया गया, इसके साथ ही G H N I, Honda car, बहुत सारे स्टॉक्स थे जिनमें REFINERY SECTORS भी थे, तो उनके अल्हम्दुलिल्लाह टारगेट्स अचीव हुए। इसके अलावा कल के लिए भी कुछ स्टॉक्स हैं जिनके सपोर्ट्स लेवल आपके सामने है, ये इनके सपोर्ट्स लेवल है। अगर ये सपोर्ट्स लेवल ब्रेक करेंगे तो ये मजीद डिक्लाइन करेंगे। सपोर्ट लेवल के पास अगर सस्टेन करते हैं तो इनके अंदर रैली बनेगी, इनके अंदर सपोर्ट लेवल स्टॉप लॉस ही है एक्चुअली, तो स्टॉप लॉस के साथ बाइंग देखी जा सकती है और ये अपना टारगेट पूरा कर सकते हैं क्योंकि ये अपनी मैक्सिमम सपोर्ट की तरफ आ चुके हैं। अच्छा, अगर हम बात करें पीआईए के हवाले से, पीआईए में अपर लॉक लगा पीआई में अपर लॉक लगने की वजह एक तो ये है कि पीआई की प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ चल रही है और कल के वी लॉक के अंदर आपको बताया गया था कि तमाम तर इशू क्लियर हो चुके हैं पीआई के और पीआईए प्राइवेटाइजेशन के लिए रेडी है। तो इसी वजह से आज क्योंकि माहौल ऐसा बना हुआ था नेगेटिव, उसमें थोड़ा सा डाउन हुआ और माल जमा हुआ और उसके बाद अपर लॉक लगा। पीआई के अंदर अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग रहना चाहते हैं तो नौ रुपये अस्सी पैसे स्टॉप लॉस रख लें और पीआई का जो पहला टारगेट होगा वो बारह रुपये सत्तर पैसे होगा, यानी और बारह रुपये सत्तर पैसे पहला टारगेट होगा, तेरह मेंटेन करने के बाद दूसरा टारगेट सोलह रुपये होगा, लेकिन नौ रुपये अस्सी पैसे स्टॉप लॉस अगर ब्रेक होगा तो ये टारगेट अचीव नहीं होंगे। ठीक है, अगर इसी तरीके से अगर हम पीटीसी की बात करें तो देखिए पीटीसी के हवाले से भी आज अपर लॉक लगा और पीटीसी में लॉक लगने की एक वजह ये भी थी कि हालिया पीटीसी का और टेलीनॉर का एक मामला हुए थे और जिसके बाद से पीटीसी के अंदर एक पॉजिटिव मोमेंटम बना था। पीटीसी के अगर हम मामला भी देखें तो काफ़ी पॉजिटिव की तरफ आ रहे हैं। तो पीटीसी पिछले यानी कि देखा जाए तो जो सात रुपये से और चार रुपये से जो रैली बनी थी तकरीबन सोलह रुपये तक की, उसके बाद से फिर पीटीसी ने अपना अपने को करेक्ट किया था। और पिछले चार हफ्ते से अगर हम देखें तो पीटीसी आपका रेंज बाउंड परफॉर्म कर रहा था, बारह तेरह की साइड पे परफॉर्म कर रहा था और चूंकि फोर वीक हो चुके थे, अब पीटीसी ने मूव करना था अपसाइड की तरफ, तो पीटीसी का जो स्टॉप लॉस बनता है आपका ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे स्टॉप लॉस बनता है। अगर ये लेवल ब्रेक नहीं होता है तो पीटीसी वंस अगेन चौदह रुपये से लेके और तकरीबन सत्रह रुपये तक यानी मूव कर सकता है अपसाइड की तरफ। तो आपने याद रखना है ग्यारह पच्चीस स्टॉप लॉस है पीटीसी का, अगर ये ब्रेक हुआ तो टारगेट अचीव नहीं होंगे, वरना टारगेट की तरफ मार्केट बढ़ेगी। अच्छा, बात करते हैं BIPL के हवाले से, बैंक इस्लामी की तरफ से। देखिए बैंक इस्लामी भी अगर हम देखें तो लोअर साइड से रिबाउंड हुआ था। हाल ही हमने देखा था कि जहांगीर सिद्दीकी के काफ़ी मामला यानी कि इसमें मामला चले थे बैंक के हवाले से, और फिर पीटी जे BIPL ने चौदह रुपये से एक बहुत अच्छी मूव दिखाई थी ट्वेंटी टू तक की। फिर इसके बाद हमने देखा कि तकरीबन आठ वीक तक ये एक्यूमुलेट होता रहा, एक ही रेंज बाउंड परफॉर्म करता रहा, लाइक उन्नीस से लेके बाईस के दरमियान। चूंकि बाईस का लेवल मेंटेन कर चुका था और स्टॉप लॉस भी बनता है तकरीबन बाईस रुपये। अगर बाईस रुपये का लेवल ब्रेक करता है तो ये डाउन साइड की तरफ, अदर अदरवाइज अगर बाईस का लेवल ब्रेक नहीं करता है तो आपका जो BIPL है पहला टारगेट अचीव करेगा सत्ताईस रुपये और दूसरा टारगेट होगा बत्तीस रुपये, यानी कि बाईस स्टॉप लॉस है और टारगेट है सत्ताईस से बत्तीस रुपये। तो आज लॉक लगने की वजह भी यही थी और मुसलसल जमा हो रहे। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो जमा होते हैं और फिर ऊपर के लॉक लगते हैं, उनको हाईलाइट किया जा रहा होता है स्पेशल ग्रुप में। तो मार्केट में आज जो गिरावट रही, इंशाल्लाह हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कल मार्केट अपना अगर सपोर्ट मेंटेन करती है तो कल मार्केट आपको एक अच्छी मूव दिखाएगी। तिरसठ हज़ार नौ सौ से लेकर चौंसठ हज़ार दो सौ तक, चार सौ तक मूव दिखा सकती है। तो इसमें आपको एक अच्छा मौका मिलेगा। आज जो कुछ स्टॉक नहीं चले वो कल बेहतर परफॉर्म करेंगे। मार्केट में याद रखें कि मंदी भी होती है, तेज़ी भी होती है, लेकिन मंदी में जो पैनिक नहीं होता है वो अच्छा काम कर जाता है और जो घबरा जाता है वो लॉस कर जाता है। तो हमेशा याद रखें कि डिलीवरी के ऊपर काम करें, फ्यूचर लिवरेज बाइंग इसे अवॉइड करें, क्योंकि इनमें ज़्यादा क्वान्टिटी के साथ काम करना भी रिस्की होता है। लेकिन डिलीवरी के अंदर ये होता है कि आपने एक अपने अच्छे स्टॉक चूज़ किए हुए होते हैं, अगर नीचे भी आते हैं तो बाद में आपकी बारी भी आ जाती है। स्पेशल ग्रुप से जुड़ने के लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी टीम को, मेरी टीम आपको स्पेशल ग्रुप में ऐड करेगी। ठीक है जी, शुक्रिया। Kamran Memon Bawany, अल्लाह हाफ़िज़।